Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बना रहे हैं छोले भटूरे। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी डिटेल्ड रेसिपी। यहाँ मैं ले रही हूँ भटूरे के लिए अढ़ाई सौ मैदा। उसमें मैं आधे चम्मच बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। उसे अच्छे से मिक्स कर लें। मैं सिर्फ दही से इसका डो बनाऊंगी, मैं इसमें वाटर यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आपको दिक्कत हो रही है सानने में तो आप थोड़ा पानी यूज़ कर सकते हैं। इसे हाफ एन आवर के लिए साइड रख दें। अब हम अपने छोले की तैयारी करेंगे। मैं यहाँ अढ़ाई सौ काबुली चना ले रही हूँ। मैंने इसे कुकर में तीन सीटी दे के उबाल दिया है। मैं यहाँ मीडियम साइज़ के तीन प्याज ले रही हूँ और फ़ोरन के लिए लाल मिर्च, जीरा, लौंग, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और तेज़पत्ता। अब कढ़ाई में मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ, six to seven tablespoon. जब ये गर्म हो जाए तो इसमें हम अपना फ़ोरन डालेंगे और इसे दस सेकंड के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें प्याज डलेगा। मेक श्योर कि प्याज जले ना। अब हम इसे कुछ मिनट तक भूनेंगे जब तक ये लाल नहीं हो जाती। मैं यहाँ मसाले के लिए जीरा, गोलकी, लाल मिर्च, अदरक और लहसुन यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इसके पाउडर या पेस्ट यूज़ कर सकते हैं। इन मसालों को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसमें हल्दी डालेंगे और एक चम्मच धनिया पाउडर। फिर इसे भुने हुए प्याज में डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे एक से दो मिनट तक भूनने देंगे। मैं यहाँ तीन मीडियम टू बिग साइज़ टमाटर ले रही हूँ। इसे अच्छे से डाइस कर लें और जब मसाला थोड़ा भुंजा जाए तो इसमें डाल दें। इसे अच्छे से मिक्स कर लें और एक से दो मिनट तक भुनने दें। उसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और इसे हमें तब तक भूनने देना है जब तक टमाटर अच्छे से गल नहीं जाता और इसका पानी थोड़ा सूख नहीं जाता। जैसे कि आप देख सकते हैं ये भुंजा चुका है। अब हम थोड़े काबुली चना अलग प्लेट में निकाल के उसे अच्छे से चूर लेंगे छोले में डालने के लिए, ताकि उसकी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो जाए। अब हम इसमें बाकी का काबुली चना डालेंगे और इसे अच्छे से कम से कम चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। अब ये भुंजा चुका है। अब हम इसमें दो ग्लास पानी डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फिर हम इसमें चूरे हुए काबुली चना डालेंगे ताकि हमारे छोले की ग्रेवी थोड़ी ठीक हो जाए।
फिर हम इसे उबलने देंगे। अब भटूरे के लिए हम एक कढ़ाई में रिफाइन ऑयल ले लेंगे। इसे गर्म होने दें। मेक श्योर कि ये अच्छे से गर्म हो जाए, नहीं तो भटूरे नहीं फूलेंगे। अब हमारे छोले भी लगभग बन के तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसे ढक के उबलने के लिए छोड़ दें। अब हमारा छोला बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। इसे हम धनिया पत्ते से गार्निशिंग करेंगे और ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये हमारे छोले बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं। ये बहुत ही टेस्टी है, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। अब हम अपने भटूरे की तैयारी करेंगे। इसे अच्छे से बेल लें। आप भटूरे की थिकनेस को अपने टेस्ट के हिसाब से मोटा या पतला बना सकते हैं। भटूरे तेल में डालने से पहले मेक श्योर कि तेल बहुत गर्म हो। अगर नहीं रहेगा तो हमारे भटूरे अच्छे से नहीं फूलेंगे। अब हमारा भटूरा भी बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब chole bhature बन के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी, इजी और क्विक रेसिपी है। अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you so much for watching and do try this.